तो अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो डाली थी, अगर नहीं देखी है तो जाके देख लेना। मैंने तुम लोगों को बताया था कि टोटम कैसे बनाते हैं। वेट, मैंने ये नहीं बताया था, सॉरी। मैंने तुम लोगों को बताया था कि अपने स्किन का टोटम कैसे बनाते हैं। एंड या मैंने तुमको टारगेट दिया था कि अगर उस वीडियो पे 100 लाइक का एम कंप्लीट होता है तो मैं एक ट्यूटोरियल लेके आऊंगा जहाँ पे मैं तुम लोगों को बताऊंगा कि थ्री कस्टम टोटम कैसे बनाते हैं। एंड तुम लोगों ने कुछ ज़्यादा ही लाइक कर दिए। सो या ये रही वीडियो। एंड अगर अभी तक पुरानी वाली वीडियो को नहीं देखा है तो जाके देख लेना, पता नहीं क्यों व्यूज़ बहुत कम आए। सो या वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले थोड़ा सा चंदा दे दो, मतलब सब्सक्राइब कर दो। तुमको पता है कि हम लोग 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स के कितने ज़्यादा क्लोज है, तो हाँ सब्सक्राइब कर दो। एंड अगर तुम लोगों ने पुरानी वाली वीडियो को नहीं देखा है तो पहले वो वाली वीडियो देख के आओ, देन तुम लोगों को ये वाली वीडियो समझ आएगी। बिकॉज इस वीडियो की स्क्रिप्ट मैंने इस तरीके से लिखी है ताकि मेरे उस वीडियो पे व्यूज आ जाए। या अपना काम बनता बाहर में जाए जनता।
अरे अभी से चल देख, आराम से देख, आराम से देख, आराम से देख, आराम से देख।
पिक्चर अभी बाकी है, मैं बोला है ना, अभी बाकी है।
ओके ओके मजाक था, ठीक है। ओके तो हमको थ्री डी टोटम बनाना है, तो पहले सोचने दो कि हमको क्या करना पड़ेगा। पहले मेरे को एक थ्री डी मॉडल बनाना पड़ेगा, मेरे को जस्ट उसकी पीएनजी चाहिए। तो थ्री डी मॉडल बनाने के लिए सबसे बेस्ट वेबसाइट कोई भी नहीं है, हम लोग ऐप यूज़ करेंगे prisma 3D का। तो यहाँ पे मैं prisma 3D के अंदर आ चुका हूँ। मेरे को एक स्किन इंपोर्ट करनी पड़ेगी जो कि मेरी परमानेंट स्किन है, सासुके उचिहा। देखो ये बाहें फैला के बोल रहा है सब्सक्राइब करो, तो कर दो ना यार। ये डांस भी कर सकता है, देखो। तो मैं इसका हाथ ऐसे ही रहने दूंगा, इसकी मुंडी थोड़ी सी ऊपर कर देते हैं। एंड आई थिंक सो कि ये परफेक्ट लग रहा है। मैंने इसके मुंह पे सफ़ेद कलर का पेंट मार दिया है ताकि ऐसा लगे कि इसने मास्क पहना है, कि इसके मुंह से गुटखा निकल रहा था। बाय द वे अच्छा दिख रहा है। तो हमने पीएनजी का तो काम कर दिया है, एकदम थ्री लुक देगा। अभी बार ये background eraser की, तो यहाँ पे मैं background eraser पे आ चुका हूँ एंड बूम, ये भी नाच के दिखाएगा। तो यहाँ पे मैं इसको रिमूव करता हूँ एंड अभी वापस से इसको रिमूव करते हैं एंड एक और ट्राई गाइस, वापस से इसको रिमूव। ज़रूरत से ज़्यादा ही टाइम लग रहा है, कोई ना इसको लोकल क्वालिटी में एक्सपोर्ट करते हैं। ओके अभी ये सही लग रहा है। ये जो इसके बगल में कचरा फैला हुआ है ना, ये नहाता नहीं है, ठीक है। कोई ना इसको हम फिक्स कर देंगे, थोड़ा सा यहाँ से हटा देते हैं और इसको दो लेवल पे कर देता हूँ, दो तीन चार पाँच। डन, हमारा पीएनजी रेडी है। अब देखो जो तीसरा स्टेप है ना, उसकी कोई ज़रूरत तो नहीं है, बट वीडियो तो लंबी करनी पड़ेगी। ओके मजाक था, ठीक है। तो मैं अभी आ चुका हूँ pixellab पे। यहाँ पे तुम लोगों को तीन चार ऑप्शन मिलते हैं, ठीक है, थ्री डी शेप और स्ट्रोक वगैरह वगैरह, और तुम लोग शेडो भी दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्ट्रोक दूंगा क्योंकि मेरे को इसका बैकग्राउंड जो है पीछे के साइड पे जिसको थ्री डी शेप देगा वो ग्रीन कलर का चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से मैं इमेजिन कर रहा हूँ टोटम सही बनेगा उस तरीके से। तो यहाँ पे मैं स्ट्रोक पे इसको दे देता हूँ ग्रीन कलर थ्री शेप के साथ। डन, हमारा ये भी रेडी है। इसको पीएनजी बना देते हैं, इसका बैकग्राउंड गायब। अब मैंने pixellab में इसको इसलिए इंपोर्ट किया था ताकि मैं इसकी क्वालिटी थोड़ी सी लो कर सकूं। तुम लोगों ने अगर पिछली बार वाली वीडियो को देखा होगा तो मैंने तुम लोगों को बताया था कि अगर ज्यादा साइज हो जाता है तो गेम वाला बोलता है चला जाए यहाँ से, इसीलिए हम लोग इसको लोकल क्वालिटी में एक्सपोर्ट करेंगे। अभी बार ये पहली वाली वीडियो देखने की, तो पिछली बार वाले वीडियो के अंदर मैंने तुम लोगों को एड ऑन मेकर के बारे में बताया था। अगर तुम लोगों को नहीं यूज़ करना आता तो तुम लोग मेरे चैनल पर जाके चेकआउट कर सकते हो, मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बना रखी है।
अगर फिर भी तुम लोगों को बोर हो रहा है तो मैं तुमको बता दूं, एड ऑन मेकर वाले ऐप को ओपन करना है, प्लस वाले आइकन पे जाना है, टेक्सचर पे जाना है, टोटम पे जाना है, चेंज दबाना है और हम लोगों ने जो पीएनजी एक्सपोर्ट किया था यस उसको लगा देना है एंड देन उसको एक्सपोर्ट कर देना है। इसके बाद एक और स्टेप है, इसको तुम लोग ग्लोबल रिसोर्स के अंदर जाके एक्टिवेट कर देना। इसका बिहेवियर पैक को एक्टिवेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जस्ट रिसोर्स पैक को एक्टिवेट करना, देन तुम्हारा काम हो जाएगा। ओके तो अब वर्ल्ड में आते हैं एंड ओके ये देखो, तो ये रहा हमारा 3D totem. Well hopefully तुम लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो एक लाइक कर देना। मैं मिलता तुमसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।